आज हमारी सीरीज का 3ea ॐ जिसके अंदर हमने स्टार्ट की है सीरीज कि हम हमारी कैपिटल को एक लो अमाउंट से और बायर ग्रोग करेंगे और 15,000 को जिसले हम आउमारी कैपिटल को ग्रो काई से कर सकते हैं तो 45 इनलिस की वीडियो में है विश्किड़ के के दिनाज का बहुत अच्छा रहा होगा आज बहुत ही अथ्वा मुमेंट हमें देखने को मिला चलिए बात करते ही कि हमने आज कैसे सेट अप बनाया हमने आज कैसे ट्रेड लिया बात करेंकन बैंकनिंफिती की धेली टाइमफ्रेम का चार्ट है और बैंक निफ्टी ने कला की क्लोजिंग केंडल फीं जिसकी closing हमें कल मिली थी और आज अभी बैंक निफ्टी के अंदर जो हमने कल का एक zone मनाया था कि अगर बैंक निफ्टी इस डोजी केंडल को कहीं break करती है तो फिर हमें एक अच्छा moment expect कर सकते हैं क्योंकि डोजी केंडल आने के बाद एक market के अंदर scenario हो जाता है कि market एक मार्केट बैंक निफ्टी ने आज यहीं कहीं हमें इसके आसपास ही जहां कर closing गीथी उसके आसपास opening दी एक अच्छे छोटे मोटे gap up के साथ उसके बाद बैंक निफ्टी में एक शाप recovery है और बैंक निफ्टी की जो आज हमें closing मिली है वो हमें इस यह जो हमारी डोजी कें candle थी इसके आसपास हमें लोग के आसपास हमें आपर इसकी closing मिली है तो अभी भी हम decide नहीं कर पाया है कि बैंक निफ्टी यहां से अपना जो trend है यह downside में continue करेगी है नहीं करेगी क्योंकि अगर बैंक निफ्टी इस डोजी के लोग के नीचे अगर कहीं अगर break करती तो हम ए नीचे से के trend line भी आ रही है तो यहां तक आने के लिए बैंक निफ्टी के पास एक सपेस पड़ा है जहां से अच्छा support लेकि यहां से वापिस बैंक निफ्टी अपसाइट के तरफ एक मोमेंट दे सकते क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर एक पहले support लिया तो उपर il.regard के level gaat यहां बैंक निफ्टि के daily time frame आज बैंक निफ्टी ने इंट्रडे में कैसे trade दिया तो बात करते हैं बैंक निफ्टी की और यह बैंक निफ्टी का पांच मिनिट का चार्ट निफ्टि ने आज हमें इस candle के साथ हैं पर पहीं ओपनिंग दी ओपनिंग इस ओपनिंग एंडल यह थी यहां से हमें पचासाइट पॉइंट गाएक गैप बोल सकता है मिसे और यह कल की क्लोजिंग थी और इसके पास ही बैंक निफ्टी ने यहां आगे थोड़ी दिर कंसलिडेशन किया उसके बाद क्योंकि आपने कल देखा था कल यहां पर सस्टेन नहीं कर पाए उपर की तरफ और यहां से वापिस एक डाउन साइट का इसने मुवमेंट दिखाया यह जो मुवमेंट था यह इसको नहीं कर पाए क्योंकि हमारी यह जों थी अगर बैंक निफ्टी इसके भार निकलता है तो इसके बार एक अच्छा ट्र यहां पर अच्छे consolidation के बाद व्यंक निफ्टी की तरफ एक मुमेंट ऑर दाउन साइट के अंदर अच्छा मुमेंट करने को मिल सकता तक हमने आज बैंक निफ्टी के अंदर कोई ट्रेड नहीं बनाया बैंक निफ्टी में बनाया क्योंकि जबकर इसकन फिज में था जब ने हमें एक अच्छा moment दे दिया था तो हम बात कर अगर हम कि कल हम कैसे देख सकते हैं bank nifty के अंदर एक trading opportunity तो यह हमारे लिए एक अच्छा zone है क्योंकि यह वो zone है जहां से bank nifty दो दिन से bank nifty की जो closing है वो इसी closing के आसपास bank nifty ने कहीं closing दी है यह bank nifty के कल का लो था और यही आज का लो है जहां से bank nifty एक downside का moment दिखा सकता है अगर bank nifty इसके आसपास यह यहीं कहीं प्लैट ओपनिंग देखे अगर bank nifty थोड़ी दिर हालड करके अगर यहां से अगर downside का moment दिखाती तो हम यहां पर एक अच्छा moment expect कर सकते हैं नीचे के side में और bank nifty अगर इस zone के उपर कहीं trade करने लग जाती तो फिर हम एक upside का moment दिखेंगे इस day high तक का वहीं बात करें हम nifty क कि आज nifty में क्या trade बना और हमने कैसे trade लिया तो चलिए बात करते हैं nifty की यह है nifty का पांच मिनिट का time frame का चार्ट और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने nifty के अंदर कल जो moment आया था जो एक वह था बहुत ही जादा वोलेटाइल मुमेंट था तो bank nifty के अंदर थोड़ा स जो चार्ट था जिसको अपन कहा सकते हैं कि अपसाइड की तो चार्ट बहुत ही ज्यादा खराब हो गया था और हम को trading को बहुत ही simple तरीके से रखना है जब हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है तो avoid करते हो उस चार्ट को तो वहीं हुआ bank nifty के अंदर जो चार्ट सा थोड़ा बिगर सा गया था बट निफ्टी के अंदर चार्ट जो था हो सही था क्योंकि निफ्टी ने कल यहां थोड़ा से मुवमेंट दिखाया मुवमेंट दिखने के बाद यहां बी ऐसा कोई डाउन साइड का जैसे बैंक निफ्टी में देख सकते हैं वैसा कुछ इसके अंदर खराब ने कि और फिर पूरे दिन बर एक साइड विस जोन के अंदर ही रहा थो हमारे लिए जोन था कि अगर यह इसके उपर या इसके नीच अगर कहीं ही ट्रेड करता तो हम एक ट्रेडिंग बनाएंगे वही बैंक निफ्टी आज यहां का इस रैड के साथ उपनिंग हु यहां से फिर एक सपोर्ट लेके अपसाइड का छोटा सा मोमेंट दिखाती है यहां पर भी सस्टेन नहीं कर पाती है क्योंकि प्रिवियस दे की क्लोजिंग जो थी एक हमारे अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर रही थी यहां से फिर निफ्टी नीचे आके हमें यहां पर ए सकते हैं कि निफ्टी के अंदर अच्छा मोमेंट हमें देखने को मिलाsix और आज निफ्टी को न लेकर एक निफ्टी के और एक मोमेंट दिखा उसक देचने में एज़टी नही लग रहाँ था आई इसको इसलिए यहाँ पर जाजा सही हमें निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग अपॉर्चनिटी मिली तहम यहां लिए पिछले दो दिन से हमने कोई भी ट्रेड नहीं लिया था आज इसके अंदर ट्रेड हमने इसलिए लिया क्योंकि यहां पर हमारा सेट अप बन रहा करेंगे और अगर हम कल निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने आज एक बहुत अच्छा मुमेंट दिखा दिया है अब साइट से डाउन साइड तक का तो जहां तक प्रोबैबिटी है कल हो सकता है कि निफ्टी के अंदर थोड़ी सी साइडवेज जोन के अंदर ही वो रह करेंगी प्ली वीडियो को आगे है तो ईलाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और हम साथ में मिलकर हमारी सीजिके बढ़ा करें nya करें और तब